Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम बात करने वाले हैं development बायो, ठीक है। तो development बायो में फर्स्ट हम देखते हैं development होता क्या है। सेकंड उन्होंने बोला है कि development की थ्योरीज देखनी, जैसे preformation थ्योरी होगी, epigenesis थ्योरी हो गई, ठीक है। तो इन्होंने बोला है कि जो हमारे पास development है वो क्या होता है, development एक हमारे पास लाइफ लॉन्ग प्रोसेस होता है जो लाइफ टाइम तक चलता रहता है। ये development होता क्या है, ये प्रोग्रेसिव चेंजेस की एक सीरीज़ होती है जो क्या डिसाइड करती हैं, जो ऑर्गेनिज्म के अंदर होती हैं, जो एक ऑर्गेनिज्म की करेक्टरिस्टिक्स को बताती हैं, ठीक है। इन्होंने बोला अब हम देखते हैं development की थ्योरीज क्या क्या होती हैं, जैसे preformation थ्योरीज होगी और सेकंड हमारे पास होगी epigenesis थ्योरी। जो preformation थ्योरी है वो कब आई थी हमारे पास, सेवनटीन टू एटीन सेंचुरी के अंदर आई थी। तो preformation थ्योरी के अंदर इन्होंने बोला जब हमारे पास फुली फॉर्म्ड मिनिएचर अडल्ट होता है वो क्या होता है, वो किसके अंदर पहले से ही प्रेजेंट बोला गया इन्होंने, स्पर्म या फिर एग सेल्स के अंदर प्रेजेंट होता है। जो ये इंडिविजुअल होता है, जो ये प्री फॉर्म्ड मिनिएचर अडल्ट होता है, उसके अंदर जो एक अडल्ट होता है, जो एक यंग वंस होता है, उसकी सारी करेक्टरिस्टिक्स या फिर उसके सारे ट्रेट्स पाए जाते हैं, ठीक है। और इन्होंने बोला है जो इस, इसकी development कैसे होती है, इसकी development एक सिंपली तरीके से होती है, जैसे उसकी किस पे डिपेंड करती है, वो मैटर किस चीज़ की होती है, ग्रोथ की होती है और अनफोल्डिंग ऑफ प्रीफॉर्म्ड इंडिविजुअल्स, मतलब प्रीफॉर्म्ड इंडिविजुअल है उसकी मतलब अनफोल्डिंग कैसे हो रही है, मतलब किस सेल से क्या चीज़ बन रही है, क्या, क्या चीज़ मतलब कौन सा टिश्यू बन रहा है, कौन सा ऑर्गन बन रहा है। उन्होंने बोला ये थ्योरी क्या बोलते हैं हमारे पास, that all aspects of development, जो इन्होंने बोला जो जो इस development है उसके जितने भी एस्पेक्ट्स हैं, जैसे कौन सी सेल से एपिथेलियम सेल से आगे एपिथ मतलब कौन सी सेल एपिथेलियम सेल बनाएगी या कौन सा ऑर्गन बनाएगी, ठीक है। तो ये सब क्या होता है, ये पहले से ही प्री डिटरमाइन होता है और ये फिक्स्ड होता है, ठीक है, स्टार्टिंग से ही। और इसके ऊपर कोई मतलब कि जेनेटिकली पहले से ही फिक्स्ड होता है और इसके ऊपर मतलब एडेप्टेशन या एनवायरनमेंट का कोई तरीके से इफ़ेक्ट नहीं पड़ता, ठीक है, ना फिर वो इन पे इनकी वजह से वो चेंज होगी। तो सेकंड हम देखते हैं epigenesis थ्योरी क्या होती है। तो epigenesis थ्योरी के अंदर उन्होंने बोला है जो ये एटीन टू नाइनटीन सेंचुरी के अंदर आई थी, ठीक है। तो इन्होंने बोला है कि जो ये मतलब कि जो जैसे कि हमने बोला है जो हमारे पास preformation थ्योरी है उसके अंदर तो बोला है कि जो है वो जेनेटिकली डिपेंड करता है, जो पहले से ही प्री फॉर्म प्री डिटरमाइंड होगी कि भाई कौन सी सेल से कौन सी फे मतलब सेल की कौन सी फेट से क्या बनेगा, ठीक है। बट इसके अंदर इन्होंने बोला है कि जो development है वो एक मतलब सीरीज़ ऑफ ग्रेजुअल चेंजेस है। epigenesis के अकॉर्डिंग इन्होंने क्या बोला है कि जो हमारे पास अडल्ट है तो वो कैसे मतलब कि इमर्स होता है, वो उन्होंने बोला कि बहुत ही प्रिमिटिव, प्रिमिटिव के टाइप मतलब कि अनडिफ्रेंशिएटेड स्टेट होती है, जैसे एक क्लस्टर ऑफ मास होता है या फिर, ठीक है। तो वो क्या करता है धीरे धीरे टाइम टू टाइम अकॉर्डिंगली वो क्या करता है उसके अंदर सेलुलर डिफरेंशिएशन आने, जैसे धीरे धीरे वो सेल्स के अंदर बन सेल्स बनना शुरू हो जाते हैं। बाद में वो क्या करते हैं मॉर्फोजेनेसिस के मॉर्फोलॉजी के अकॉर्डिंग वो क्या करते हैं ऑर्गन बना लेते हैं, ऑर्गन सिस्टम बना लेते हैं, उसके अकॉर्डिंग क्या होती है धीरे धीरे उनके अंदर चेंजेस आते रहते हैं, ठीक है। तो उस टाइप से development होती है। आगे उन्होंने बोला है कि epigenesis है वो सजेस्ट क्या करता है, जो development है वो एक क्या होती है डायनेमिक, मतलब कि टाइम के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा मतलब कि सेल फेट मतलब कि कैपेसिटी रेट बढ़ानी चाहिए या कम करनी चाहिए, उसके अकॉर्डिंग क्या डायनेमिकली चेंज हो सकता रहता है।
और जो अडेप्टिव प्रोसेस है, जो धीरे धीरे अडेप्ट होता रहता है, वो किस चीज़ पे डिपेंड करता है, दोनों पे, जेनेटिक पे भी डिपेंड करता है और इन्वायरमेंटल फैक्टर्स पे भी डिपेंड करता है, ठीक है। आगे हम देखते हैं इन दोनों में की डिफरेंस क्या है। तो इन थ्योरीज के अकॉर्डिंग हमारे पास दो मतलब तीन की डिफरेंस है, डिटरमाइन, अडेप्टेशन। तो पहले हमें पता है कि जो preformation थ्योरी है वो क्या करती है, बोलती है कि जितने भी हमारे पास जो इनकी ऑर्गेनिज्म है, जो मिनिएचर हमारे पास अडल्ट है, वो पहले से ही डिटरमाइन आती है, उसके अंदर सेल फैट पहले से ही डिटरमाइन होती है, वो उसका ऊपर कोई भी चीज़ का इन्वायरमेंटल का इफेक्ट नहीं पड़ता, ठीक है। और अब अडेप्टेशन हमारे पास क्या बोल, अडेप्टेशन किसके अंदर आती है, epigenesis के अंदर। तो क्या बोलते हैं कि जो epigenesis है उसके अंदर अडेप्टेशन या इंटरेक्शन होती रहती है किसके बीच में, एनवायरनमेंट और ऑर्गेनिजम्स के बीच में, और वो कि वो उसकी development पे काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट करती है, ठीक है। आगे इन्होंने बताया जैसे फिक्स्ड और डायनेमिक, मतलब कि जैसे हमें पता है कि जो preformation के अंदर है, जो जो सेल्स की फेट है वो पहले से ही है, development है वो पहले से ही फिक्स्ड होता है या प्री डिटरमाइन होता है। बट मीनवाइल क्या होता है जो हमारे पास डायनेमिक होता है किसके अंदर, उसके epigenesis के अंदर, ठीक है, या फ्लेक्सिबल होता है, ठीक है, चेंजेस होता रहता है। जैसे प्लांट की ग्रोथ होगी, मतलब टेम्परेचर, मतलब वाटर सैलिनिटी अकॉर्डिंग क्या होती है उनके, मतलब कि ग्रोथ वो चेंज होती रहती है, ठीक है। जेनेटिक और एनवायरमेंटल, तो preformation तो हमारे पास क्या होगा, सिर्फ ओनली जेनेटिक्स पे ही डिपेंड करेगा कि जो जेनेटिकली फैक्टर है वही डिटरमाइन करेंगे development को, ठीक है। बट जो epigenesis है उसके अंदर जेनेटिक्स के साथ साथ जो एनवायरमेंटल फैक्टर्स हैं वो भी क्या करते हैं, इन्फ्लुएंस करते हैं किसी भी ऑर्गेनिज्म की development को, ठीक है। Thank you so much.